हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। और आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं कंपनी लॉ का एक टॉपिक जो कि आपको अकाउंट्स में भी दिखेगा, जिसका नाम है डिविडेंड। आज हम डिस्कस करेंगे आपका interim dividend versus final dividend, यानी कि आपका इंटीरियम डिविडेंड और Final Dividend के बीच का difference we are going to discuss. First of all it is very important for us to understand what is dividend. ठीक है, सबसे पहले डिविडेंड क्या होता है ये जानते हैं। देखिए बच्चे, आप सबको हम जितनी भी वीडियोस कराते हैं अकाउंट्स की, कंपनीज़ की, तो वहाँ पे हम हर बार एक लाइन ज़रूर बोलते हैं कि कोई भी कंपनी जब अपना बिजनेस शुरू करती है तो it is not possible for that particular company कि वो सारा पैसा खुद अपनी पॉकेट से लगाए, इसलिए वो जो है मार्केट में लोगों से पैसा लेती है। अब वो पैसा लेती है या तो शेयर्स इशू करके, बैंक से लोन उठाकर, डिबेंचर्स या बॉन्ड्स इशू करके या अदर सिक्योरिटीज़ इशू करके। अब यहाँ पे जब वो शेयर्स इशू करती है तो ऐसे सिचुएशन में जो व्यक्ति उस पर्टिकुलर कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं, सब्सक्राइब करते हैं या फिर ले लेते हैं, उनके पास उस कंपनी की एक छोटी सी हिस्सेदारी आ जाती है। क्योंकि शेयर्स क्या होते हैं, कंपनी की पूरी कैपिटल, पूरे हिस्सेदारी के छोटे-छोटे पार्ट को जब बांट दिया जाता है तो वो आपके शेयर्स कहलाते हैं। और वही शेयर्स जब let suppose मैंने ले लिए तो मैं क्या हो गई, शेयर होल्डर हो गई। अब मैंने कंपनी के शेयर्स लिए हैं तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, कंपनी बहुत प्रॉफिट कर रही है, बहुत पैसा छाप रही है, बहुत दिन भर दिन रात दुगनी चा-, और, और क्या कहते हैं उसको, अ, नहीं दिन, अ, में जो है दुगना और रात में जो है चार गुना पैसे छाप रही है। ऐसे सिचुएशन उस बेचारे की हो गई है। अब ऐसे में मैंने <clears throat> बोला कि भाई देख, तेरे को मैंने पैसा दिया कंपनी चलाने के लिए, ठीक है, और मेरी भी इस कंपनी में छोटी ही सही पर हिस्सेदारी है, तो अब जब तुम इतना पैसा छाप रहे हो, इतना पैसा अर्न कर रहे हो, इतनी जो है आप जो है इतनी इनकम बना रहे हो, प्रॉफिट जनरेट कर रहे हो, तो मुझे भी दे, ठीक है, तुझे मिला मुझे भी दे। तो ये सिचुएशन हमने कही जाके कंपनी से। Now company says कि यार बात तो तू ठीक कह रहा है, तो कंपनी क्या करेगी, जितना भी उसको प्रॉफिट हुआ होगा, जितना भी उसको प्रॉफिट हुआ होगा उसका कुछ पैसा, कुछ पैसा मतलब कुछ पॉइंट या कुछ, अ, अमाउंट वो अपने इन्हीं शेयर होल्डर्स को बांट देगी एक प्रॉफिट के पोर्शन के रूप में, जिसको डिविडेंड कहा जाता है। तो डिविडेंड यही होता है कि आपकी कंपनी का जो प्रॉफिट हुआ है, जो उसका अमाउंट अच्छा खासा उसको मिला है, वो उसमें से कुछ हिस्सा जो है शेयर होल्डर्स को दे देती है। यहाँ पे कंपल्शन नहीं होता और ये भी नहीं है कि जितना प्रॉफिट हुआ है सब उठा करके दे दो, सब उठा करके दान कर दो, ये भी नहीं है। कंपनी कुछ अमाउंट जो है अपने पास रखती है ताकि वो फ्यूचर में अपने बिजनेस के जो भी चीज़ें हैं उसको एक्सपैंड कर सके और बिजनेस को और ज़्यादा ग्रो करा सके, और कुछ अमाउंट डिविडेंड के रूप में बांट देती है। अभी जैसे अगर हम लेटेस्ट बात करें तो यहाँ पे अगर आप शेयर मार्केट में थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट रखते हो तो एक, अ, तो एक दो कंपनीज ऐसी हैं जिसमें आपको डिविडेंड आप देख सकते हो, एक दो क्या बहुत है इनफैक्ट, बट यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे ये डिविडेंड आया है आपका, ये वेदांता का मैंने खोला हुआ है, यहाँ पे डिविडेंड इन्होंने डिक्लेयर किया है और इन्होंने कहा है सिक्स अप्रैल जो है एक्स डेट है, यानी कि छः अप्रैल को जिस जिस व्यक्ति के पास इस कंपनी के शेयर्स होंगे उसको जो है डिविडेंड मिल जाएगा। और डिविडेंड यहाँ पे अमाउंट लिखा हुआ है, डिविडेंड का अमाउंट है बीस रुपये पॉइंट पाँच पैसे एक कम एक शेयर्स के लिए। तो यानी अगर मेरे पास सौ शेयर्स हैं तो मुझे इसके जो है इंटू बीस पॉइंट ज़ीरो पाँच करके आप देख लीजिए तो मुझे उतना अमाउंट मिल जाएगा। अब यहाँ पे डिविडेंड कब इशू होगा, क्या डिविडेंड साल के आखिरी में, क्योंकि अगर आप देखो आपसे पूछा जाए कि कंपनी को प्रॉफिट कितना हुआ, आप तो कहोगे कि यार हम जो है साल के एंड में बैलेंस शीट बनाते हैं फिर हमें पता चलता है कि हमें कितना बिजनेस, कितना प्रॉफिट हुआ है। लेकिन जो कंपनीज लिस्टेड होती हैं उनको क्वार्टरली अपने रिजल्ट्स देने पड़ते हैं और वो क्वार्टरली अपने रिजल्ट्स में प्रॉफिट्स डिक्लेयर करती हैं और वहाँ पे उनका प्रॉफिट एक तरीके से क्वार्टरली रूप में हमें दिख जाता है। अब यहाँ पे कंपनी चाहे तो साल सालाना ख़त्म होने के बाद वहाँ पे डिविडेंड इशू कर सकती है, डिविडेंड बता सकती है, डिक्लेयर कर सकती है, या फिर साल के बीच में, ठीक है, या तो साल के बीच में वो डिविडेंड दे सकती है। जैसे जो अभी मैंने अभी आपको वेदांता का दिखाया था उसमें यही सिचुएशन थी। रिसेंटली अभी उन्होंने एक डिविडेंड डिक्लेयर किया और कुछ टाइम पहले भी उनका जो है कुछ डिविडेंड डिक्लेयर था। तो यहाँ पे ऐसा होता है कि आपके पास दोनों ऑप्शंस होते हैं, कंपनी के पास दोनों ऑप्शंस होते हैं कि वो जब चाहे जितना चाहे डिविडेंड इशू कर सकती है। अब यहाँ पे दो सिचुएशन हो गई, एक फाइनल में जाने के बाद, फाइनल होने के बाद आपने डिविडेंड इशू किया। जैसे अभी यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आपके पास सिक्स अप्रैल को डिविडेंड है, उससे पहले थर्ड फरवरी को डिविडेंड है, उससे पहले उनतीस नवंबर को डिविडेंड है और उससे भी पहले आपके पास जो है डिविडेंड मिलेगा छब्बीस जुलाई को। ऐसे आप देख सकते हो कि इसकी हिस्ट्री में कब कब डिविडेंड दिया गया है। चलिए, तो अब यहाँ पे दो डिविडेंड के सिचुएशंस आ गए, एक फाइनल के बाद में और एक जो है आपका साल के पहले, और यही इसका डिफरेंस है, द मेजर डिफरेंस. सबसे पहले देखिए इंटीरियम डिविडेंड क्या है, जो डिविडेंड डिक्लेयर किया गया है between two annual general meetings, यानी कि दो एनुअल जनरल मीटिंग्स। यहाँ पे आप जो है साल नहीं लिखोगे बल्कि इसको मेंशन करोगे टू एनुअल जनरल मीटिंग्स, ठीक है, जिसको हम एजीएम कहते हैं। एजीएम, जहाँ इन दो एजीएम के बीच में कोई दो एजीएम है, एजीएम की डेट है, उन दोनों एजीएम के बीच में जब कंपनी डिक्लेयर करती है डिविडेंड तो उसको कहा जाता है इंटीरियम डिविडेंड्स, जो कि डायरेक्टर्स के थ्रू डिक्लेयर कर दिया जाता है। A dividend declared in between two annual general meetings of the company by the directors is known as interim dividend. वहीं it is a dividend which is proposed by the directors at the annual general meeting and approved by the shareholder. Final dividend क्या होता है, जहाँ पे डायरेक्टर्स क्या करते हैं, जाते हैं अपनी एनुअल जनरल मीटिंग में और शेयर होल्डर्स के सामने प्रपोज रखते हैं कि ये हमारा जो है डिविडेंड के लिए हमने प्रपोज किया है, और वहाँ पे शेयर होल्डर्स उसको अप्रूव करते हैं, एजीएम में शेयर होल्डर्स उसको अप्रूव करते हैं एंड उसके बाद वो डिविडेंड आता है। तो इंटीरियम डिविडेंड जो है डायरेक्टर्स ही कर देते हैं इंटीरियम दो एनुअल जनरल मीटिंग्स के बीच में, और जहाँ पे एनुअल जनरल मीटिंग्स के बीच में डायरेक्टर लेकर के जाते हैं प्रपोजल प्रपोज्ड और वहाँ पे उसको शेयर होल्डर्स अप्रूव करते हैं, वो आपका Final Dividend होता है। Year of declaration, interim dividend क्या है? It is declared during the current financial year. ये डिक्लेयर होता है जो भी करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा हो। और Final Dividend क्या होता है? ये डिक्लेयर होता है after the end of the financial year, यानी एक फाइनेंशियल ईयर ख़त्म हो गया है उसके एंड में जाकर के आप इसको जो है उसके एंड होने के बाद आप इसका जो है डिविडेंड डिक्लेयर करते हो। यानी ये साल चल रहा है, आपको जो है क्वार्टरली में अच्छा प्रॉफिट हो गया, आपने कहा चलो भाई थोड़ा लोगों को भी बांट देते हैं, तो आपने उसको दे दिया, तो वो पर्टिकुलर इस करंट ईयर से रिलेटेड आपका डिविडेंड होगा। वहीं ये ईयर ख़त्म होने के बाद आप जो है कहते हो कि हाँ इस साल प्रॉफिट हमें अच्छा हुआ था तो हम जो है इसका डिविडेंड देते हैं, तो ये आपका फिर Final Dividend होता है, जहाँ पे at the end of the financial year के भी बाद में, यानी फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने के बाद में ये डिसीजन लिया जाता है कि कितना जो है डिविडेंड देना है। Creation of liability, interim dividend क्या होता है? जैसे ही आप इसका डिक्लेरेशन करते हो ये कोई लायबिलिटी आपके ऊपर नहीं खड़ी करता। यानी आपने कहा, आप जो है दो पैग मार के बेचारे बैठे थे, गर्लफ्रेंड से झगड़ा हुआ था, दो पैग मारे, आपने कहा यार बड़ा परेशान हो रहा हूँ मैं, उठाया अपना फ़ोन और कुछ भी मतलब अपने जो भी आपके कलीग्स थे वगैरह थे उनको कहा कि भाई हम डिविडेंड दे रहे हैं। हो सकता है जस्ट एक हाइपोथेटिकली सिचुएशन, और आपने कहा कि हम डिविडेंड देंगे, आपने न्यूज़ में डलवा दिया डिविडेंड देंगे, डिविडेंड देंगे, डिविडेंड, इंटीरियम डिविडेंड। तो इसका मतलब ये नहीं है कि इंटीरियम डिविडेंड जैसे ही आपने डिक्लेयर किया तो लोग आपके सर पे चढ़ के बैठ जाएंगे कि लाओ मेरा पैसा। यानी it doesn't create liability, ये आपकी लायबिलिटी क्रिएट नहीं करता है। बट वही Final Dividend की तरफ अगर देखा जाए तो जैसे ही उसका डिक्लेरेशन होता है उससे कंपनी के ऊपर एक लायबिलिटी आ जाती है। अब यहाँ पे जब आपके ऊपर लायबिलिटी इंटीरियम डिविडेंड में लायबिलिटी ही नहीं आई है तो ऐसे सिचुएशन में after declaration it can be revoked, यानी आपने डिक्लेयर कर दिया, अभी आपके ऊपर लायबिलिटी नहीं बनी है because आपने सिर्फ डिक्लेयर किया है और इंटीरियम डिविडेंड है, तो आप चाहो तो इसको रिवोक कर सकते हो कि अरे भाई भैया मेरे से गलती हो गई, मैं काहे को यहाँ आ गया, मुझसे गलती हो गई, ऐसे कह के आप उसको वापस रिवोक कर सकते हो। और वैरिड बिफोर इट्स पेमेंट, ठीक है, आप इसको रिवोक कर सकते हो और वैरिड कर सकते हो पेमेंट से पहले। वहीं अगर Final Dividend की बात करें तो आपने बोल दिया यानी कि पत्थर की लकीर है, अब आपको मानना पड़ेगा, आप अपने वर्ड से पीछे नहीं हट सकते। So after declaration it create it can neither be revoked nor be varied, ना तो आप इसको रिवोक कर सकते हो ना इसको वैरिड कर सकते हो।
ठीक है, तो ये था गाइज आज का हमारा छोटा सा टॉपिक जहां हमने इंटीरियम डिविडेंड और Final Dividend के बारे में समझा। आई होप आपको पूरा वीडियो अच्छे से समझ आया होगा। बहुत छोटा और बहुत ही सिंपल सा जो है टॉपिक है, बट स्टिल आपको अगर नहीं समझ आया फिर भी तो let me know in the comment box, ताकि मैं नेक्स्ट टाइम थोड़ा और इसके प्रिपेयर करके आपको समझाऊँ। सो तब तक के लिए let's see you in the next video. Till then take care of yourself and take care of your health.